अब बहुत सब नए प्लेयर्स पूछते हैं कि GrandRP में लेवल अप कैसे करें और Battle Pass का क्या रोल होता है तो आज की Beginner's Guide के Part 4 में आपको दोनों ही explain करूँगा कि आप Battle Pass कैसे अच्छे से use कर सकते हो और कैसे आप अपना in-game level को जल दी से बढ़ा सकते हो तो वीडियो को end तक देखना है और अब तक GrandRP खेलना start नहीं किया तो description में दिये link पे click करो अपना username set करो, email डालो और free manager कर लो तो GrandRP का launcher download करके आजाओ खेलने हमारी assassin family join कर लेना जहां सबी members को super cars मिलते हैं चलाने को और साथी मेरे office 1419 में task करोगे तो आपको 9K का bonus भी मिलेगा सबसे पहले बात करते हैं battle pass की तो यह दूसरे games के battle pass की तरही है जहाँ आपको daily task करने होते हैं और उसके हिसाब से आपको rewards and items मिलते हैं सबसे पहले आप M press करो menu में नीचे battle pass का option है वहाँ पर जाओ और आपको battle pass के levels दिखेंगे इसमें आप जितना progress करते रहोगे उतना आपको reward मिलेगा सबसे असान तरीका है task करना आपको बहुत सारे task दिख रहे होंगे बहुत से daily task भी है और weekly task भी है जिनके आगे लिखा है कि उनसे आपको कितना XP मिल रहा है इन में से जाता task असान होते हैं जैसे कि एक है कि visitor casino मतलब बस casino तक जाना है अंदर गुसना है और ये task complete हो जाएगा फिर है buy a can of petrol और उसको आपको दो बार करना है मतलब दो petrol की cans खरीद नहीं है तो आप किसी सस्ते वाले gas station पर जाना वहाँ से दो petrol की cans खरीद लो और आपका ये task भी done है अब हाँ ऐसे खरीदने वाले task में कोई सस्ती जगह डूणना कि ये ऐसे नहीं हो कि भाई task करने के चक्कर में आप पैसे बढ़बात कर दो फिर next एड डालना तो वह भी simple है अगर आप में कोई need है तो उससे related डाल दो और अपका task हो जाएगा बना मैं तो random toll ad डाल रहा हूँ और mobile dnd पे कर दिया है कर फिर next नेक्स है put up a tent so एक 24-7 शोर पे जाओ वहाँ से tent खरीदो और उसे कहीं पे भी put up कर दो पर दियान रखनागिया 10 टेस्टी जगह पे लगाओ जो दूसरे को disturb न करे प्रॉप्लम नौ दूसरे प्लेयर्स को साथ यार कोई ऐसी जगह डूनना जहाँ पर सस्ता मिल रहा हूँ मैं तो यहाँ पर वीडियो बनाने के चक्कर में महंगी जगह से खरीद लिया एक क्रिप्टो करेंसी एक ठारा उनने से दार किया आती है सो बीस तो बहुत हमेंगी पड़ेंगी इसला यह तो मैं करने नहीं वाला बिल्कुल भी वर्थरेट नहीं है हाँ आप चाहो तो एक जीसी खर्च करके इस टास्क को चेंज कर सकते हो बड़ उसका फायदा क्या हो होगा जरुरी थोड़ी है सारे टास्क करने हैं नेक्स डे कर लेना आपको नय टास्क मिल जाएंगे यो कि रोज रोज डिफ्रेंट टास्क आएंगे जो उनने वीडि़ो में बताया जरुरी नहीं है कि वहीं आए इसके साथ वीकली टास्क भी हैं जो काफी बड़े होते है पचास बार पार्किंग को रेंड करना या फिर साथ बार वील घुमाना तो यह मुझे वर्थ इतनी लगतियार कुछ जाद ही हो जाते तो आप इन्हें आप स्किप भी कर सकते हो चलो टास्क तो कर लिए पर मिलेगा क्या तो अगर आप वापस बैटल पास पर जाओगे तो आ नए लेवल्स उनलॉक हो गए है और वो सब आइटमस आप क्लेम कर सकते हो लाइक अभी तो मिनको हेल्थ केट और यह केट वेगर मिल रहे है बट आप देखो कि कुछ आइटमस आप क्लेम ही नहीं कर सकते है ऐसा इसलिए क्यों कि बैटल पास के डिफरेंट लेवल्स होते ह इसलिए लोग सर्वर में भी इने सेल करते हैं तो आप वो भी खरीद सकते हो बट हाँ यार यह महंगे तो आते हैं विकॉज इनमें से आपको सूपर कार्स और महंगे क्लोधिंग आइटमस भी मिल सकते हैं तो यह तो था बैटल पास बट अपना लेवल कैसे बढ़ा है मतल लेंगे तो जितना जादा पॉइंट्स उतना जल्दी आप लेवल अप करोगी मुझे याद है इन टुम में एक टाइम पे पूरे दिन ऑनलाइन डाता था लिट्रिली पूरे दिन मतलब रोज एटार्स वाले इंबेश्मेंट रिवार्ड ले रहा हूं रोज वील घुमा रहा हूं रोज डेली लॉगन रिवार्ट से ले रहा हूं बहुत ग्राइंट किया था उस टाइम एड इसलिए मेरे लेवल भी बहुत तेजी से बढ़ा था बट आप अपने एकॉर्डिंग खेलो यार रोज 10-10 गंटे खेलने की कोई जरूरत नहीं है लिमेंटेट खेलो इनजोई करके खेलो एंड इनजोर्मेंट तो ग्राइंट अर्पी में फूल होता है तो अब दर ग्राइंट खेलना श्चार्ट नहीं कि लिए तो डिस्क्रिप्टिन में दिये लिए लिंगे क्लिक करो अपना युजर्यम सेट करो इमेल डालो और फ्री में रिजिस्टर कर करो और साथी मेरे ओफिस 1419 में टास्क करोगे तो आपको 9GB बोनस भी मिलेगा थ्री बेस्ट बेगना जॉब्स जानने के लिए राइट वीडियो देखो और ग्राइंट आर्पी कैसे खिलना स्चार्ट करें उसके लिए लेफ्ट वीडियो पे क्लिक करो ये वीडियो अच् झाल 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 झाल